तो चलिए, चार से पाँच बजे वाला जो टाइम होता है ना, इसमें तो कुछ चटपटा या कुछ तीखा मीठा खाने का मन करता है तो यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है ये और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो बच्चों को भी और बड़ों को भी बहुत ही मज़ा आने वाला है इसको खाने में। हमें क्या करना है, गैस ऑन करके एक पैन रख देंगे। पैन में डालेंगे एक चम्मच घी। घी गर्म होती है, हम डाल देंगे राई दाने और करी पत्ता। इसको चटक जाने के बाद हम डाल देंगे कुछ मसाले, जैसे कि नमक हो गया, हल्दी पाउडर हो गया और लाल मिर्च पाउडर हो गया और यहाँ पे थोड़ा सा ऐड कर देंगे चाट मसाला पाउडर। ये मसाले भुनने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे मखाने। मखानों को थोड़ा सा रोस्ट होने में टाइम लगता है तो यहाँ पे हमें क्या करना है, गैस की फ्लेम को धीमा ही रखना है और धीरे धीरे करके चलाते रहना है जब तक कि ये क्रिस्पी और क्रंची ना हो जाएँ। बीच में चेक कर लेंगे इसको। धीरे धीरे इसको चलाते रहना है, नहीं तो नीचे से जल भी सकते हैं। तो यहाँ पे हम चेक कर लेते हैं तो ये क्रिस्पी हो चुके हैं तो यहाँ पे गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। अब इसको ठंडा करने के बाद एक बॉल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो सच में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, बच्चे बहुत ही पसंद से खाने वाले हैं इसको। और साथ में हेल्थ से भरपूर है तो यहाँ पे हम डालेंगे कुछ बारीक कटी हुई प्याज, खीरा, टमाटर और धनिया पत्ती। और यहाँ पे डाल देंगे अनार के दाने, थोड़ा सा आलू भुजिया। आप चाहे कोई भी नमकीन ऐड कर सकते हैं यहाँ पे अपनी पसंद से। और यहाँ पे थोड़ा सा नींबू का जूस डाल देंगे। लीजिए, तैयार है हमारी छोटी मोटी भूख के लिए हेल्थ से भरपूर शाम का नाश्ता। तो चलिए, अगर रेसिपी पसंद आए तो please like, comment and share ज़रूर करिए। Thanks for watching my video.